समय से पहले एक बार फिर से ONPASSIVE वेब पोर्टल के टेम्पलेट डिजाइन को चेंज किया गया है, यानी ONPASSIVE वेब पोर्टल के टेम्पलेट डिजाइन को UPDATE किया गया है। हर बार ONPASSIVE वेब पोर्टल के टेम्पलेट को सोमवार को चेंज किया जाता था, सोमवार को UPDATE किया जाता था, लेकिन इस बार गुरुवार को ही ONPASSIVE वेब पोर्टल के टेम्पलेट डिजाइन को UPDATE किया गया है। लेकिन इस बार ONPASSIVE वेब पोर्टल में जिस टेम्पलेट को अप्लाई किया गया है उस टेम्पलेट को पहले ही ONPASSIVE वेब पोर्टल में लगाया जा चुका है। इससे पहले ONPASSIVE वेब पोर्टल में जिस टेम्पलेट को अप्लाई किया गया था उस टेम्पलेट में ONPASSIVE वेब पोर्टल के होम पेज पर स्क्रॉल करने पर ONPASSIVE वेब पोर्टल का होम पेज आधा ही स्क्रॉल होता था और आधा भाग ऐसे ही पड़ा रहता था। वहीं आज जिस टेम्पलेट को ONPASSIVE वेब पोर्टल में अप्लाई किया गया है वह कुछ इस तरह से दिखता है। इस टेम्पलेट को देखने के बाद आपको समझ में आ जाएगा कि यह टेम्पलेट ONPASSIVE वेब पोर्टल में पहले भी लगाया जा चुका है। यदि आप सोच रहे हैं कि ONPASSIVE वेब पोर्टल में समय से पहले टेम्पलेट को इसलिए UPDATE किया गया है क्योंकि उसमें ONPASSIVE ऑफिस के एड्रेस को ऐड किया जाए, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ONPASSIVE ऑफिस के बारे में कुल चार देशों के नाम ही दिए गए हैं, जिससे हमें यह पता चलता है कि समय से पहले ONPASSIVE वेब पोर्टल के टेम्पलेट को UPDATE करने का कोई और वजह हो सकता है। अब वजह चाहे जो भी हो, इसकी जानकारी आने वाले समय में पता चल जाएगा। और यदि हम इस टेम्पलेट के बारे में बात करें तो इस टेम्पलेट के होम पेज पर यहाँ पर ONPASSIVE का लोगो लगा हुआ है। यहाँ पर home, product, about, media centre, blog, career, contact us का बटन दिया गया है और यहाँ पर रजिस्टर, लॉगिन और लैंग्वेज चेंज करने का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर ज्वाइन ONPASSIVE ecosystem लिखा हुआ है। यहाँ पर गूगल प्ले और ऐप स्टोर का ऑप्शन दिया गया है, जिस पर क्लिक करके आप OS मोबाइल एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर सकते हैं। और यहाँ पर रजिस्टर हेयर फॉर फ्री का बटन दिया गया है, जिस पर क्लिक करके कोई भी नया यूजर ONPASSIVE ecosystem में अपना अकाउंट क्रिएट कर सकता है। और यहाँ पर इस भाग में एक वीडियो प्ले होता हुआ नजर आता है, जो कुछ इस तरह से ऑटोमेटिक प्ले होता हुआ दिखाई देता है। और ONPASSIVE वेब पोर्टल का यह टेम्पलेट का होम पेज कुछ इस तरह से दिखाई देता है, जिसे आप नीचे की ओर स्क्रॉल करके देख सकते हैं। हालांकि इस पर मैंने पहले ही एक वीडियो बना दिया है, यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उस वीडियो को मैं इस वीडियो के अंत में लगा दूंगा, जिस पर क्लिक करके आप उसे देख सकते हैं। वहीं ONPASSIVE का हेडक्वार्टर अमेरिका से हटाए जाने के बाद ऐसा कहा जा रहा है कि इससे ONPASSIVE को काफ़ी नुकसान होगा, क्योंकि ONPASSIVE वेब पोर्टल पर यदि सबसे ज़्यादा ट्रैफिक किसी देश से आता है तो वह अमेरिका से आता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ONPASSIVE वेब पोर्टल पर यूनाइटेड स्टेट्स से फरवरी महीने में इस दशमलव पचपन परसेंट ट्रैफिक आया था। यानी मान लीजिए यदि ONPASSIVE वेब पोर्टल पर हर हफ्ते एक लाख ट्रैफिक आ रहा है तो उस एक लाख ट्रैफिक में से इकतीस हज़ार ट्रैफिक सिर्फ अमेरिका से आ रहा है, क्योंकि अमेरिका में बड़ी-बड़ी कंपनियों का हेडक्वार्टर है। वहीं अमेरिका से ONPASSIVE का हेडक्वार्टर हटाए जाने के बाद ONPASSIVE को इससे नुकसान होता है या फिर मुनाफा होता है, इसकी जानकारी आने वाले समय में मिल जाएगा। उम्मीद करता हूं इस वीडियो में दी गई जानकारी को आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इस वीडियो से संबंधित यदि आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें नीचे comment में पूछ सकते हैं।